So hello everyone, I am Riddhi and you watching Sky Is The Limit. So आज जो वीडियो मैं आपके सामने लाया हूँ ये wbjee स्टूडेंट्स जो जो wbjee के थ्रू कॉलेज में एडमिशन लेंगे उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। Top 10 private colleges under wbjee 2021 के बारे में आज इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है, आपको डिटेल्स में पता चलेगा कि कौन कौन सा यूनिवर्सिटी, कौन कौन सा कॉलेज है इसके अंदर और क्या क्या प्रोवाइड कर रहे हैं वो, तो डिटेल्स में मैं डिस्कस करूंगा। तो वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वीडियो को अंत तक देखना, वीडियो को शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। तो चलिए ज़्यादा समय न लेते हुए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। तो चलिए यहाँ पे क्या बोला जा रहा है मैं आपको दिखा देता हूँ। सबसे पहले पहला जो कॉलेज यहाँ पे मैं आपको दिखाऊंगा number 10 M S I T Meghnad Saha institute of technology, top 10 private college में नंबर 10 में है मेरे लिस्ट में। मैं ये नहीं बोल रहा, मैं जो लिस्ट दिखा रहा हूँ वही फाइनल है, हो सकता है किसी और का लिस्ट अलग है पर मेरा लिस्ट अलग है। मुझे जो टॉप 10 कॉलेज लगता है जो मेरे हिसाब से सबसे अच्छे हैं वो मैं आपके सामने दिखा रहा हूँ। और भी कॉलेजेस हैं जो कि बहुत ही अच्छे PRIVATE COLLEGES हैं, पर ये टॉप 10 कॉलेजेस मुझे पर्सनली बहुत ही अच्छा लगता है। तो एम एस आई टी यहाँ पे आप ब्रांच देख सकते हैं, यहाँ पे ब्रांच में यहाँ पे C S C, I T, E C, mechanical, electrical, civil, इसका मेन 6 ब्रांचेस हैं। यहाँ पे आप प्लेसमेंट, जो बेस्ट प्लेसमेंट देता है C S C, E C, I T आपको पता है, क्योंकि जो कोर ब्रांचेस है उसमें एक्चुअली गवर्नमेंट एग्जामिनेशन ही ज़्यादा है, तो एग्जामिनेशन के थ्रू ही मिलता है। जो प्लेसमेंट के examination actually college placement, on campus placement, उसके बारे में ही इस वीडियो में मैं डिस्कस करूंगा। तो यहाँ पे प्लेसमेंट देख सकते हैं सी एस सी का, ई सी का एंड आई टी का अबव 65 टू 70% अबव यहाँ पे आपको प्लेसमेंट मिल जाएगा। कैंपस लाइफ मैंने 4 दिया है 5 में से, एंड कोर्स फी आपका 4 लाख लग जाएगा बीटेक का टोटल 4 ईयर में, एंड हाईएस्ट पैकेज 11.45 लैक्स अभी तक हाईएस्ट पैकेज यहाँ पे गया है। हाईएस्ट पैकेज कुछ कुछ कॉलेज का इधर उधर हो सकता है, क्योंकि जो एक्यूरेट न्यूज़ मिलता है डिफरेंट डिफरेंट साइट पे वही मैं आपके सामने दिखा रहा हूँ, पर हो सकता है थोड़ा बहुत इधर उधर हो, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, पर कॉलेज बहुत ही अच्छा है। हाईएस्ट पैकेज यहाँ पे 11.45 लैक्स तक आपको यहाँ पे पहले भी मिला है, तो ये एक बहुत ही अच्छा कॉलेज है। अब चलिए नंबर 9 पे चलते हैं, BP Poddar institute of management and technology, B P P I M T. यहाँ पे ब्रांचेस देख सकते हैं, मेन जो ब्रांचेस है C S C, I T, E C, double E. यहाँ पे placement C S C, E C, I T का अबव 70% यहाँ पे प्लेसमेंट हो जाता है। कैंपस लाइफ में दूंगा इसको 3.85 में से, एंड कोर्स भी यहाँ पे 3.90 लाख बीटेक का अप्रोक्स यहाँ पे लग जाता है। हाईएस्ट पैकेज अभी तक 12 लाख तक यहाँ पे हाईएस्ट पैकेज गया है, जो कि बहुत ही अच्छा है। तो बीपी पोद्दार कॉलेज भी कैलकाटा के अंडर है, कैलकाटा के मतलब इनसाइड कैलकाटा है, और बहुत ही अच्छा प्लेसमेंट भी प्रोवाइड कर रहा है। अब 70% यहाँ पे C S C, E C, I T में प्लेसमेंट मिल रहा है। बहुत ही अच्छा है कॉलेज है, यहाँ पे भी आप एडमिशन ले सकते हैं। नेक्स्ट नंबर 8 पे नेताजी सुभाष इंजीनियरिंग कॉलेज, इसका ब्रांचेस मैं आपको दिखा रहा हूँ, C S C, I T, E C, mechanical, electrical, civil, यहाँ पे मेन 6 जो अच्छे ब्रांचेस है उसमें से है।
यहाँ पे आप प्लेसमेंट देख सकते हैं C S C E C I T का 75 से 80 परसेंट तक यहाँ पे प्लेसमेंट हो जाता है। कैंपस लाइफ मैं फोर दूंगा इसको फाइव में से, जो कि बहुत ही एक अच्छा मैं रेटिंग दे रहा हूँ इसको। एंड कोर्स भी यहाँ पे 3.60 लाख, मतलब थोड़ा कम in compare to other colleges यहाँ पे आपको मिल जाएंगे बीटेक। एंड अप्रॉक्स है, ये एकदम एक्यूरेट नहीं है, 3.6 लैक्स आपको यहाँ पे अप्रॉक्स कोर्स फी देना पड़ेगा। हाईएस्ट पैकेज अभी तक 10 लाख तक यहाँ पे गया है, जो कि डेफिनेटली अच्छा है, उतना भी बुरा नहीं है। अब चलिए नंबर सेवन जो कॉलेज है मैं आपको दिखाता हूँ। नंबर सेवन में है Hooghly engineering and technology college H E T C. H E T C college एक बहुत ही पुराना कॉलेज है एंड बहुत ही रिनाउंड कॉलेज है। ये U G C A I C T के अंदर है एंड मैकाउट के अंदर है, मैकाउट यूनिवर्सिटी के अंदर। यहाँ पे ब्रांचेस आप देख सकते हैं C S C, E C, mechanical, electrical, civil आपको मिल जाएंगे। एंड यहाँ पे प्लेसमेंट देखिए, प्लेसमेंट सी एस सी का 95% एंड ई सी का 90% अबव यहाँ पे प्लेसमेंट हो जाता है। अदर स्ट्रीम का भी अच्छा प्लेसमेंट ही यहाँ पे होता है। हाईएस्ट पैकेज आप देख सकते हैं 10 लाख तक यहाँ पे हाईएस्ट पैकेज अभी तक गया है। एंड यहाँ पे कैंपस लाइफ भी बहुत ही अच्छे हैं, टीचर्स बहुत ही हेल्पफुल हैं, स्टूडेंट्स के हेल्प करते हैं। यहाँ पे आपको इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग भी करवाया जाता है कॉलेज से ही। एंड आपको जो आपका स्कॉलरशिप है, कॉलेज से स्कॉलरशिप भी प्रोवाइड किया जाता है। यहाँ पे जो कोर्स भी है, कोर्स भी आप देख सकते हैं 3.30 लाख, जो कि अदर आप अगर कंपेयर करें अदर कॉलेजेस से वो बहुत ही कम है। और अगर आप फर्स्ट एडमिटेड 50 कैंडिडेट्स हैं EC, double E and mechanical से, तो आपको और भी 30,000 का डिस्काउंट मिल सकता है। तो आपका 3 लाख के अंदर वो सब स्टूडेंट्स का पढ़ाई हो जाएगा। तो मैंने इसको 7 पे इसलिए रखा है क्योंकि पैकेज बहुत ही अच्छा है, प्लेसमेंट बहुत ही अच्छा दे रहा है। Not only C S E C, other stream का भी प्लेसमेंट बहुत ही अच्छा है। कैंपस लाइफ 4.4 है यहाँ पे, जो कि बहुत ही अच्छा है। एंड आपका कोर्स फी भी आपका बहुत ही कम है in compare to other private colleges. And branches भी बहुत ही सारा यहाँ पे प्रोवाइड किया जा रहा है, अच्छा अच्छा ब्रांचेस। टीचर स्टूडेंट्स का बॉन्डिंग भी अच्छा है। एंड हुगली, हुगली सिटी का हार्ट में ये एस्टेब्लिश्ड है। यहाँ पे आपको ट्रांसपोर्टेशन का भी कोई भी दिक्कत नहीं है, सब कुछ अवेलेबल है, तो आप इजीली ट्रांसपोर्ट भी कर सकते हैं यहाँ से एंड आपका पढ़ाई भी कंटिन्यू कर सकते हैं। इसलिए मैंने यहाँ पे 7 पे रखा है Hooghly engineering and technology college को। आप डेफिनेटली wbjee के थ्रू या फिर डायरेक्ट एडमिशन के थ्रू यहाँ पे एडमिशन ले सकते हैं। अब चलिए नंबर 6 में चलते हैं। तो नेक्स्ट आता है एकेडमी ऑफ टेक्नोलॉजी AOT। इसका कैंपस मुझे पर्सनली बहुत ही अच्छा लगता है, बहुत ही सुंदर कैंपस है। एंड बीच में एक पुल टाइप का है, देखने में बहुत ही अच्छा लगता है कॉलेज के बीच में, बिल्डिंग्स के बीच में, जो कि मुझे पर्सनली इसका कैंपस बहुत ही सुंदर लगता है। ये आदि सप्तग्राम में है एंड बहुत ही अच्छा एक कॉलेज है। यहाँ पे, यहाँ से भी आपको अच्छा खासा प्लेसमेंट मिलता है। आप देख सकते हैं यहाँ पे best placements C S C, E C, I T above 85 से 90% तक यहाँ पे आपका यहाँ पे प्लेसमेंट हो जाता है, उससे अबव भी होता है। एंड यहाँ पे ब्रांचेस जो है C S C I T E C double E and E I E यहाँ पे आपको मिल जाएंगे, मतलब इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इंस्ट्रूमेंटेशन जो इंजीनियरिंग है ये भी यहाँ पे आपको मिल जाएंगे। हाईएस्ट पैकेज यहाँ पे 8.5 लैक्स यहाँ पे गया है। एवरेज पैकेज भी अच्छा खासा जाता है। एवरेज पैकेज ऑलमोस्ट सभी कॉलेज पे 3.5, 3.6, 3.85 ऐसा कुछ होता है, इसलिए एवरेज पैकेज मैंने मेंशन नहीं किया है, पर हाईएस्ट पैकेज मैं बता रहा हूँ सभी कॉलेजेस का। कॉलेज लाइफ यहाँ पे मैंने 4.5 दिया है 5 में से, जो कि मेरे हिसाब से सबसे अच्छा है। एंड कोर्स फी यहाँ पे 3.90 लाख बीटेक के लिए अप्रोक्स आपका लगेगा। ये भी एक बहुत ही अच्छा कॉलेज है, आपका लिस्ट में जब काउंसलिंग करेंगे ये भी रहना चाहिए। तो डेफिनेटली अब नंबर फाइव में चलते हैं। नंबर फाइव है Saint Thomas colleges of engineering and technology. यहाँ पे जो ब्रांचेस है C S C I T E C double E best branches. And यहाँ पे जो प्लेसमेंट है, placement C S C I T E C का यहाँ पे 85 से 90 परसेंट तक प्लेसमेंट हो जाता है। कैंपस लाइफ मैं चार दूंगा इसको पाँच में से। कोर्स भी यहाँ पे थोड़ा कम लगता है in compare to other colleges, 3.60 lakhs यहाँ पे आपका लगेगा। एंड हाईएस्ट पैकेज 8 लैक्स तक यहाँ पे गया है, जो कि डेफिनेटली एक बहुत ही अच्छा है। यहाँ पे मैं मानता हूँ डेफिनेटली हाईएस्ट पैकेज 8 लाख तक ठीक ठाक ही है। नेक्स्ट यहाँ पे नंबर फोर में जो है Haldia institute of technology H I T. दिन ब दिन ये कॉलेज इंप्रूव कर रहा है, इसका कैंपस भी बहुत ही सुंदर है। एओटी से भी ज़्यादा सुंदर मुझे इसका कैंपस ही लगता है, क्योंकि एओटी का कैंपस भी मुझे बहुत ही पसंद है, पर हल्दिया का कैंपस और भी सुंदर है और भी अच्छा है। यहाँ पे ब्रांचेस आपको बहुत ही सारा मिल जाएगा, पर मैंने बेस्ट सेवन यहाँ पे दिया है आपके लिए। C S C I T E C double E mechanical chemical civil यहाँ पे आपको मिल जाएंगे। हाईएस्ट पैकेज 24.60 लैक्स तक यहाँ पे हाईएस्ट पैकेज गया है। जस्ट इमेजिन, बहुत ही अच्छा एक कॉलेज है। प्लेसमेंट आप देख सकते हैं बेस्ट यहाँ पे है C S C E C I T above 87 से 90 परसेंट तक यहाँ पे आपका प्लेसमेंट हो जाता है। कैंपस लाइफ में 4.5 दूंगा इसको 5 में से, क्योंकि इसका कैंपस भी मुझे एओटी की तरह बहुत ही पसंद है। कोर्स फी यहाँ पे 3.95 लाख यहाँ पे बीटेक का अप्रॉक्स कोर्स फी आपको देना पड़ेगा। यहाँ पे जो रैंकिंग है all India ranking Haldia institute आपका आप देख सकते हैं यहाँ पे कितना रैंकिंग में है, और बहुत ही अच्छा ये कॉलेज है। दिन ब दिन इसका रैंकिंग भी इंप्रूव हो रहा है, ऑल इंडिया जो रैंकिंग है। तो हल्दिया को मैं नंबर फोर में रखूंगा। अब चलिए अब चलिए जो कॉलेज है टॉप थ्री कॉलेजेस, नंबर थ्री में है techno India saltlake. इसको मैंने नंबर थ्री में रखा है, इसका रीजन है सॉल्ट लेक के अंदर है, आईटी हब जो है कोलकाता का, वहां पे आपको बहुत ही ज़्यादा जॉब स्कोप मिल जाएगा। ब्रांच देख सकते हैं आप C S C I T E C double E mechanical civil, यहाँ पे आपका बेस्ट ब्रांचेस है।
प्लेसमेंट आप देख सकते हैं C S C E C and I T का अबव 90 परसेंट यहाँ पे प्लेसमेंट हो जाता है। कैंपस लाइफ में यहाँ पे फोर दूंगा या फिर आप बोल सकते हैं थ्री पॉइंट नाइन दूंगा, फाइव में से फोर ही आप समझ सकते हैं। कोर्स फी यहाँ पे थोड़ा हाई है, 4.84 लाख यहाँ पे बीटेक के लिए अप्रोक्स आपका कोर्स फी लगेगा चार साल में। एंड जो हाईएस्ट पैकेज है 18 लाख तक यहाँ पे हाईएस्ट पैकेज गया है, जो कि बहुत ही अच्छा है। तो ये कॉलेज भी मेरे मेरे आंख से आप देखें अगर तो मुझे भी बहुत ही अच्छा लगता है, क्योंकि प्लेसमेंट जो कॉलेज अच्छा दे रहा है, स्टूडेंट्स का फ्यूचर जो कॉलेज अच्छा बना रहा है, वो कॉलेज डेफिनेटली आगे रखना पड़ेगा। नंबर टू में आप देख सकते हैं heritage institute of technology H I T K, मतलब heritage institute of technology Kolkata, इसलिए एच I T के इसको बोला जाता है। ब्रांचेस आप देख सकते हैं C S C I T E C double E mechanical civil यहाँ पे आपको मिल जाएंगे। और भी ब्रांचेस है पर बेस्ट ब्रांचेस यहाँ पे यही आपको मिलेंगे। हाईएस्ट पैकेज यहाँ पे 16 लैक्स तक हाईएस्ट पैकेज गया है। बेस्ट प्लेसमेंट यहाँ पे C S C E C I T का अबव 92 परसेंट से ऊपर ही आपका यहाँ पे प्लेसमेंट देते हैं। कैंपस लाइफ 4.5 यहाँ पे आप बोल सकते हैं कैंपस लाइफ, क्योंकि इसका भी बिल्डिंग्स, इसका भी जो एरिया है बहुत ही सुंदर है। And course fee 3.93 lakhs, almost 4 lakhs आपका बीटेक में यहाँ पे आपका खर्चा होगा। तो ये भी एक बहुत ही अच्छा कॉलेज है। एंड एनआईआरएफ रैंकिंग भी इसका भी बहुत ही अच्छा है, ऑल इंडिया रैंकिंग भी इसका भी बहुत ही अच्छा है। नेक्स्ट नंबर वन में none other than institute of engineering and management IEM kolkata. यहाँ पे ब्रांचेस आपका C S C, E C, I T, double E, mechanical, triple E, electrical and electronics engineering. तो ये ब्रांच भी यहाँ पे आपको मिलेंगे, पर बेस्ट जो ब्रांचेस है यहाँ पे C S C, E C and I T एवं 95% आपका प्लेसमेंट यहाँ पे होता है ये ब्रांचेस में। C S C, I T, E C में आप बोल सकते हैं ऑलमोस्ट 100% भी प्लेसमेंट देने के लिए ये कॉलेजेस, ये जो कॉलेजेस पर्सनली IEM इसके अंडर और एक कॉलेज है जो कि U E M, I M, U E M branch है, पर IEM स्पेशली 100% प्लेसमेंट देने के लिए जाना जाता है। कैंपस लाइफ यहाँ पे है फोर, फाइव में से मैं यहाँ पे फोर दूंगा क्योंकि कैंपस उतना बड़ा नहीं है, तीन बिल्डिंग्स है जो कि सेक्टर फाइव के अंदर, इसलिए कैंपस बड़ा होना पॉसिबल नहीं है। डिफरेंट डिफरेंट आईटी हब्स यहाँ पे आपको दिख जाएंगे, आईटी कंपनीज आपको यहाँ पे दिख जाएंगे, टीसीएस दिख जाएंगे, कॉग्निजेंट दिख जाएंगे। तीन बिल्डिंग है एक्चुअली IEM का, तीनों बिल्डिंग के आसपास डिफरेंट डिफरेंट आईटी सेक्टर आपको देखने के लिए यहाँ पे मिलेगा। यहाँ पे जो आपका है तीन बिल्डिंग है एक्चुअली, आपका Gurukul building, management building and Ashram building. तीनों बिल्डिंग में आपका डिटेल्स में आ, कोई कोई बिल्डिंग में आपका इंजीनियरिंग, कोई कोई बिल्डिंग में आपका आ, जो है आ, मास्टर्स करवाया जाता है, किसी बिल्डिंग में फर्स्ट ईयर स्टूडेंट्स को यहाँ पे पढ़ाया जाता है जो कि है मैनेजमेंट बिल्डिंग। तो ये सब यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट बिल्डिंग्स में यहाँ पे डिवाइडेड है। कैंपस उतना बड़ा नहीं है, पर प्लेसमेंट के मामले में ये कॉलेज से बेटर private college West Bengal में नहीं है, ये आप लिख के रख सकते हैं। हाईएस्ट पैकेज यहाँ पे 72 लैक्स तक यहाँ पे गया है। कोर्स भी यहाँ पे थोड़ा हाई है क्योंकि सॉल्ट लेक सेक्टर फाइव के अंदर स्थित है। यहाँ पे फाइव लाख आपका आप जो है फीस यहाँ पे आपको देना पड़ेगा। एंड आपका बहुत ही एक अच्छा कॉलेज है। इस कॉलेज में अगर आपको चाहिए तीन से चार हज़ार के अंदर आपको रैंक रखना पड़ेगा। सीएससी अगर आपको चाहिए तो दो हज़ार के अंदर आपको रैंक रखना पड़ेगा, अदरवाइज आपको नहीं मिलेगा। तो बहुत ही अच्छा एक कॉलेज है। तो यही था आज का top ten private colleges of West Bengal under WBJEE 2021। तो इस टेन कॉलेज मैंने बोला वहाँ पे आप एडमिशन ले सकते हैं। तो यही था आज का वीडियो। वीडियो कैसा लगा डेफिनेटली कमेंट करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को शेयर करना। तो चलिए आज के लिए इतना ही, बहुत जल्दी नए वीडियो के साथ फिर से आप लोगों से मुलाकात होगी। तब तक के लिए बाय बाय।